Hello everyone, yes this is Sovind sir. बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से लेक्चर में। EKLAVya 4.0 के अंदर आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज एक नए चैप्टर की शुरुआत होने जा रही है। एक नया चैप्टर जो है बच्चा, इसके बारे में आप देखेंगे, इसका जो एमसीक्यू है वो आप देखने वाले हो, बहुत मजा आएगा। मैं फिर से रिपीट कर दूं, हमारा ये बैच चल रहा है EKLAVya 4.0, जहां पर हम बात करेंगे कंसेप्ट ऑफ पीवाईक्यू से। मतलब, मतलब कि सर आप जो कंसेप्ट लेने वाले हो वो इन टर्म्स ऑफ पीवाईक्यूज लेने वाले हो। यहां पर डायरेक्टली पूरा कंसेप्ट नहीं आने वाला है, यहां पर पीवाईक्यूज की मदद से कंसेप्ट आने वाले हैं, जहां पर आपको समझेगा कि यार किस कंसेप्ट के ऊपर कैसे पीवाईक्यूज निकलते हैं। लेकिन सर मुझे तो डिटेल में कंसेप्ट चाहिए, मैं तो चाहता हूं कि आप पूरा स्टार्टिंग से पढ़ाओ। तो बच्चा उसके लिए हमारी EKLAVya 1.0, EKLAVya 2.0, EKLAVya 3.0 तीनों का प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप चैप्टर को देखकर आ सकते हैं। यहां पर जो क्वेश्चन ले रहा हूं मैं आपको मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन रहेंगे। मोस्ट एक्सपेक्टेड मतलब सर ये 2024 में आ सकते हैं? जी हाँ, आज आपको शायद ये रियलाइजेशन नहीं होगा, लेकिन जब आप सीटी एग्जाम में बैठेंगे और जब एग्जाम देंगे तो आपको लगेगा कि यार सब क्वेश्चन वैसे ही आ रहे हैं जो सर ने बताए थे, जो सर ने करवाए थे। ये एक बार की बात नहीं है, ये कई बार की बात है और ये कई बार जो है कि मैं कर चुका हूं, कई बार ऐसा हो रहा है। ठीक है, आवाज लो है, बिल्कुल आवाज लो नहीं है बच्चा, आवाज लो नहीं है, आवाज बहुत अच्छी आ रही है। मैंने चेक किया ऑलरेडी, लेक्चर स्टार्ट होने से पहले हमने लेक्चर, अ, रिकॉर्डिंग करके मैंने चेक किया तो आवाज बहुत अच्छी आ रही थी। आप थोड़ा सा अपना वॉल्यूम बढ़ा लीजिए, मैंने जो मेरे लेवल पे चेक किया मैं वो बता रहा हूँ। एक बार मैं मोबाइल पे भी चेक कर लेता हूँ, भाई आवाज़ मोबाइल पे भी कम आ रही है, मोबाइल पे परफेक्ट आ रही है बच्चा, हेडफोन लगाने पे परफेक्ट आ रही है शायद से, बच्चे बोल रहे हैं ऐसा कुछ है क्या? Yes yes yes, everyone check कर लो जरा पहले, आवाज़ क्लियर आ रही है, कोई दिक्कत है? सबको आवाज़ की तकलीफ हो रही है, कुछ तो प्रॉब्लम है लग रहा है यार, लग रहा है अभी रुको जरा सर से बात करना पड़ेगा कि सर, सर एक नया ये देने वाले थे हमें, रुको जरा मैं देख लेता हूँ। आवाज़ अगर इशू आ रहा है बिना इसके तो शायद हो सकता है, मैं देख लेता हूँ एक बार, क्योंकि हमने बच्चा इसका जो, आ, मिनिमम जो इन्फॉर्मेशन होता है ना वो मैंने चेंज किया। ठीक है, इसमें आ, कुछ बैटरी लगती है वो मैंने चेंज किया है। यस, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, आवाज़ परफेक्ट है सर। एक बच्चा बोल रहा है आवाज़ परफेक्ट है, कोई बोल रहा है आवाज़ में तकलीफ है। Let's hope for the best. तो यहाँ पर मैं आपके सामने चेक कर रहा हूँ, इसके तो शायद हो सकता है, मैं देख लेता हूँ एक बार। यस, एकदम परफेक्ट आवाज़ है।
मिनिमम जो इन्फॉर्मेशन होता है वो मैंने चेंज किया।
ठीक है, इसमें आ, कुछ बैटरी लगती है वो मैंने चेंज किया। यस, आवाज एकदम परफेक्ट है बच्चा। तो अगर किसी को आवाज का इश्यू आ रहा है मतलब वो आपका पर्सनल इश्यू होगा बच्चा मोबाइल का, यहां पर आवाज का कोई भी इश्यू नहीं है, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद कर रहा हूं कि आपको अच्छे से आवाज आ रही होगी, आप हमें सुन पा रहे होंगे। सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि पहले धमाकेदार तरीके से यार इसको शेयर करो, दबा के शेयर करो। यस यस यस, जल्दी से चेक करो, दबा के एकदम शेयर करो अपने दोस्तों मित्रों यारों में यार, एकदम ऐसा लगना चाहिए कि भाई वाह, eklavya 4.0 जो बैच है वो लगातार बनी रहनी चाहिए। हमें जज्बा, हमें बोलते ना हौसला कब मिलता है, जब हम देखते हैं कि यार इतने बच्चे हमसे जुड़े हुए हैं, लगातार लगातार बच्चे जुड़े हुए हैं, तो हमको मजा आता है कि यार इन बच्चों को ऐसा कुछ करना है कि इनको लगना चाहिए कि यार हमने फ्री ऑफ कॉस्ट में अपना सिलेक्शन ले लिया। और ये हम पिछले 4 साल से करते आ रहे हैं, 3 साल से करते आ रहे हैं, ये हमारा चौथा साल है। मैं चाहता हूं कि इस साल भी एकलव्य से निकला हुआ बच्चा हमको आके मैसेज करे कि हाँ सर हमने एकलव्य से पढ़ा था, कहीं पर कोई बैच नहीं ली थी, फिर भी हमारा सिलेक्शन बढ़िया बढ़िया कॉलेज में हो गया है। ऐसे फील आनी चाहिए मुझे, और वो तब पॉसिबल है जब आप लगातार अपने दोस्तों मित्रों यारों को शेयर करोगे, जब बच्चे लगातार आएंगे तो फिर मजा आता है। चलिए, चैप्टर कौन सा है? चैप्टर है इंट्रोडक्शन टू polymer chemistry. देख लो जरा यहां पर इंट्रोडक्शन टू polymer chemistry, ये हमारा चैप्टर है, बड़ा प्यारा सा चैप्टर है। MHT-CET वालों का ये फेवरेट चैप्टर है, छोटा चैप्टर लेकिन ट्रस्ट करो बच्चा 2 से 3 मार्क का, 2 मार्क का तो क्वेश्चन गारंटीड मिलता है इसमें से। दो क्वेश्चन, 2 मार्क के क्वेश्चन 101% रहेंगे, इस बात का ध्यान देना, एकदम गारंटीड क्वेश्चन होता है। Introduction to polymer chemistry, concept of PYQs में पहले मैं बात करूंगा थोड़ा सा बेसिक इंफॉर्मेशन की कि पॉलीमर अगर आप चैप्टर देख रहे हो तो आपको क्या पढ़ना है, क्या करना है इस चैप्टर के अंदर। चैप्टर का नाम है बच्चा चैप्टर नंबर 15 है ये। अगर चैप्टर के नंबर की बात करें, क्लास ट्वेल्थ का कंटेंट ले रहा हूं मैं, चैप्टर नंबर 15 है जिसके अंदर हम बात कर रहे हैं कि sir introduction to polymer chemistry. ध्यान से देख ले बच्चा, introduction to polymer chemistry, introduction to polymer chemistry. सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि सर chemistry जो इंट्रोडक्शन टू polymer chemistry वो एक्चुअली क्या है, मतलब सही तरीके से अगर बोला जाए तो क्या है। तो ये पॉलीमर के बारे में इंफॉर्मेशन है। पॉलीमर क्या होता है सर हमको वही नहीं पता। पॉलीमर बच्चा एक ऐसी चीज होती है जो मोनोमर से बनती है। सर मोनोमर क्या होता है? मोनोमर एक ऐसी चीज होती है बहुत ही छोटे मॉलिक्यूल के रूप में पाए जाते हैं, जैसे कि इथिन एक मोनोमर है। इथिन क्या है बच्चा? एक मोनोमर है। तो अगर मैं सही तरीके से आ, समझेंगे कंसेप्ट को तो हमको ये समझ में आ रहा है कि सर देखो जरा यहां पर एक बात तो क्लियर हो रही है कि जो इंफॉर्मेशन यहां पर आ रहा है उसके बेसिस पर जरा बात कर लेते हैं।
देख लो। तो यहां पर पॉलीमर की अगर हम बात करेंगे तो पॉली मतलब होता है मेनी। अगर मैं पॉलीमर की बात करूं बच्चा, पॉलीमर की अगर मैं बात करूं तो पॉलीमर में जो पॉली वर्ड होता है उसका मतलब होता है मेनी, पॉली मतलब होता है मेनी, एंड जो मर्स है, मर्स मतलब होता है पार्ट या फिर यूनिट, पार्ट या फिर यूनिट। तो इस तरह से पॉलीमर बनता है, मतलब बहुत सारे पार्ट को जब हम आपस में मिलाते हैं तब जाके पॉलीमर बनता है। इतना क्लियर है? यस और नो? यस और no? Yes yes yes. Start किया जाए। अब क्वेश्चन है कि सर ये पॉलीमर का क्लासिफिकेशन क्या है? मतलब ये तो समझ में आ गया कि बहुत सारे जो लोग होंगे, बहुत सारा कॉम्बिनेशन जो होगा, चाहे वो जाइंट मॉलिक्यूल हो, मैक्रो मॉलिक्यूल हो, हाई मॉलिक्यूलर वेट कंपाउंड, उनको पॉलीमर बोलते हैं, मतलब many part, simple. But sir classification कितने टाइप के पॉलीमर पाए जाते हैं? तो अगर मैं पॉलीमर के क्लासिफिकेशन की बात करूं, कि मैं बात करूं यार क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलीमर्स की बात करते हैं, जब मैं बात करता हूं क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलीमर की, तो इसके अंदर हमको यह समझ में आ रहा है कि पॉलीमर का कोई एक दो क्लासिफिकेशन नहीं है। ऐसे देखें तो टोटल छह क्लासिफिकेशन है, अलग अलग वे में चलता है। जैसे पहला क्लासिफिकेशन आप पढ़ने वाले हो, पहला क्लासिफिकेशन है based on source. Based on source मतलब ये बनता कहां से है, उस बेसिस पे आपको क्या करना है बच्चा, पॉलीमर को क्लासिफाई करना है। सर पॉलीमर कहां से बनता है? तो पॉलीमर बनने के अलग अलग तरीके हो सकते हैं। कुछ पॉलीमर होते हैं जो नेचर से मिलते हैं, डायरेक्ट प्लांट से मिलेगा, डायरेक्ट एनिमल से मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ पॉलीमर होंगे जिनको हम बनाएंगे, कुछ पॉलीमर होंगे जो नेचर से मिलेंगे, उनको हम मॉडिफाई करेंगे। तो इस तरह से पहला क्लासिफिकेशन आता है आपके लिए बेस्ड ऑन सोर्स, जिसके अंदर फर्दर तीन क्लासिफिकेशन या तीन चीजें हमें देखने के लिए मिलती हैं। इसमें बेस्ड ऑन सोर्स में आपको तीन चीजें देखने के लिए मिलेंगी। पहला जो कंसेप्ट आएगा बच्चा जरा देखते चलो अच्छे से, पहला जो कंसेप्ट है वो है नेचुरल, दूसरा जो कंसेप्ट है वो है सेमी सिंथेटिक ले लो, आधा नेचर आधा मैन मेड ऐसा समझ लो, और तीसरा जो आएगा आपके लिए प्योरली सिंथेटिक आएगा, प्योरली सिंथेटिक ले लो, मतलब मैन मेड बोल सकते हो पूरी तरह से। तो ये बेस्ड ऑन सोर्स के बारे में इंफॉर्मेशन है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कि सर जो सेकंड क्लासिफिकेशन है वो क्या है। तो सेकंड जो क्लासिफिकेशन है बच्चा वो आता है कि भाई किस तरह का स्ट्रक्चर आप ले रहे हो, पॉलीमर का स्ट्रक्चर कैसा होगा। तो that is called कि बेस्ड ऑन स्ट्रक्चर। ध्यान से देखते चल बच्चा, बेस्ड ऑन स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर के बेस पे क्लासिफिकेशन। सर स्ट्रक्चर के बेस पे कैसे क्लासिफिकेशन होगा? बड़ा सिंपल है ये भी। स्ट्रक्चर के बेस पे अगर हम बात करेंगे तो स्ट्रक्चर के बेस पे तीन तरह का क्लासिफिकेशन पाया जाता है। जैसे कि पहला क्लासिफिकेशन जो होता है वो लीनियर चेन हो सकता है, दूसरा जो है वो ब्रांच हो सकता है, और तीसरा जो है बच्चा वो नेटवर्क लाइक हो सकता है, नेटवर्क वाला हो सकता है, जिसको हम बोलते हैं कि यार क्रॉस लिंकिंग भी बोल सकते हैं, क्रॉस लिंक पॉलीमर बोलेंगे तो भी चलेगा। नेटवर्क का मतलब क्रॉस लिंक पॉलीमर की बात हो रही है, क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर की बात हो रही है। तो ये आपको मिल गया बेस्ड ऑन स्ट्रक्चर। किसके बेस पे मिल गया बच्चा? बेस्ड ऑन स्ट्रक्चर मिल गया। तीसरा क्लासिफिकेशन जल्दी से बोलो, what will be the third classification? What will be the third classification sir? Based on, बिल्कुल सही, आगे बोलो, बेस्ड ऑन, जल्दी से बोल बच्चा, based on, based on, everyone, based on sound. कौन है भाई यहां पर? अच्छा लो साउंड बोल रहा है, बेस्ड ऑन साउंड बोल रहा है। फटाफट फटाफट फटाफट, यस, पॉलीमराइजेशन प्रोसेस, बिल्कुल सही जवाब। पॉलीमराइजेशन का प्रोसेस कैसा होता है उसके बेस पर हम क्लासिफिकेशन करने वाले हैं। सर प्रोसेस मतलब क्या? जैसे आप जब बोलते हो कि poly classification of polymer based on process, तो जनरली उसमें क्या आता है, कौन कौन सी चीजों को हम उसमें इंक्लूड करते हैं, वो यहां पर देखने वाले हैं। क्या आप तैयार हैं? क्या आप तैयार हैं बच्चा? चलिए, तो यहां पर आने वाला है based on mode of polymerization, जिसको पॉलीमराइजेशन प्रोसेस के रूप में मैं देखता हूं। मोड ऑफ पॉलीमराइजेशन, सर इसका मतलब क्या है, किस तरह के पॉलीमराइजेशन होते हैं वो यहां पर हम बताने वाले हैं। जैसे कि एग्जांपल के लिए आप देख लो, पहला क्लासिफिकेशन इसके अंदर जो आएगा, यहां से देखते चल बच्चा, इसमें भी अलग-अलग वैरायटी होती है। पहला जो क्लासिफिकेशन है जिसको मैं बोलूंगा एडिशन पॉलीमराइजेशन, इसमें ज्यादातर बंदे अल्कीन होते हैं और कोई भी मॉलिक्यूल बाहर नहीं निकलता है। दूसरा होता है इसके अंदर कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन, कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन। और तीसरा जो होता है बच्चा वो होता है रिंग ओपनिंग का पॉलीमराइजेशन। तीसरा जो होता है वो होता है रिंग ओपनिंग पॉलीमराइजेशन। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? कोई दिक्कत है बच्चा किसी को कहीं पर भी? चीजें एकदम आसान हो रही हैं। यस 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 यस, क्या बोले भाई dragon sir topper batch join करना है बच्चा, हमारे Allabout chemistry ऐप पर जाइए, वहां पर टॉपर्स प्रो बैच जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए अगर आपको लग रहा है कि आपको बहुत डेडिकेटेड तरीके से mhtcet करनी है तो, ठीक है। Based on mode of polymerization. अब बात करेंगे सर और कौन सा टाइप होता है, तो अब पॉइंट नंबर फोर की बात होने वाली है, बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है। पॉइंट नंबर फोर आपने पढ़ा होगा, सुना होगा कि सर ये तो मोड ऑफ पॉलीमराइजेशन है। अब बोलूंगा कि भाई मॉलिक्यूलर फोर्सेस कैसे होते हैं। अब सोचो कि अलग-अलग स्ट्रेंथ है हर एक पॉलीमर का, तो स्ट्रेंथ के बेस पे हम कैसे क्लासिफाई करेंगे। मतलब, मतलब सर ये, मतलब ये कि बेस्ड ऑन, अगला जो क्लासिफिकेशन उसको हम बोलेंगे based on molecular forces, Based on molecular forces, based on molecular forces, समझो पहले चीजों को। Based on molecular forces, molecular forces के बेस पे आपको अलग अलग लोग मिलेंगे। जैसे कि पहला यहां पर दिखाई देगा आपको, फर्स्ट जो मिलेगा बच्चा, ध्यान देना अच्छे से, ऐसे अलग अलग लोग मिलेंगे, जिसमें पहला होता है कि भाई इलास्टोमर। इलास्टोमर क्या होता है? Elastomer will be something related to elastic material, जैसे कि आपका नियोप्रीन रबर हो गया, बुना एस हो गया, बुना एन हो गया, ऐसे लोग मिलेंगे, ठीक है, जहां पर कहीं ना कहीं इलास्टोमर के अंदर क्रॉस लिंकिंग प्रॉपर्टी मिलती है। साथ में ये भी ध्यान देना कि इनके अंदर वंडरवॉल फोर्स भी पाया जाता है, क्योंकि ये इलास्टोमर है, खींचने पे आसानी से क्या होंगे बच्चों, उसकी लंबाई बढ़नी चाहिए। जब हम ऐसे पढ़िए खींचेंगे तो उसकी लंबाई क्या होगी, बढ़नी चाहिए। आया समझ में? ये अपने दिमाग में सेट करना। इलास्टोमर। सर नंबर सेकंड क्या है? दिमाग चला बच्चा, नंबर सेकंड क्या है, जल्दी बोलो। What will be the number second? Number second है फाइबर। नाम सुना है? थोड़ा बहुत सुना हूं सर, ज्यादा नहीं सुना हूं। तो नंबर सेकंड है आपके लिए फाइबर। फाइबर है जिसके अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्या करता है बच्चा? हाइड्रोजन बॉन्डिंग एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। इसके अंदर बहुत खास चीज आती है, वो है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। और तीसरा है थर्मोप्लास्टिक। क्या है बच्चा, ध्यान से सुनो जरा। तीसरा है थर्मोप्लास्टिक। थर्मोप्लास्टिक जिसकी प्रॉपर्टी इलास्टोमर और फाइबर के बीच की रहेगी, that is called as thermoplastic. क्या बोलेंगे उसको हम? थर्मोप्लास्टिक पॉलीमर बोलते हैं। और खास बात यह है कि ये लीनियर या ब्रांच चेन में होगा, ये लीनियर होगा या फिर ब्रांच चेन में होगा। और इसको जब हम हीट करेंगे तो ये क्या होगा, सॉफ्ट हो जाएगा, लिक्विड बन जाता है। और जैसे इसको हम क्या करेंगे बच्चा, ठंडा करेंगे, वापस से ये हार्ड बन जाएगा। आबादुबी का बॉल बनाएंगे नहीं कभी जिंदगी में? अरे बचपन की यादें याद करो भाई, प्लास्टिक लेके ऐसे ऐसे बहुत सारा प्लास्टिक जमा करके जलाते थे, और जलाने के बाद क्या होता था जरा बोलो सर? जलाने के बाद वो एकदम ऐसे कम हो जाता था, इतना सारा प्लास्टिक होते थे, और जैसे उसको हम जलाते थे इतना सा हो जाता था, और जलाने में जब इतना सा हो जाएगा तो उसको हम क्या करते थे, गोनी वोनी लेके थोड़ा सा कॉटन की उसको प्रॉपर शेप देते थे बढ़िया सा। अच्छा, जब हमने शेप दे दिया, बॉल बन गया। अब बॉल को हार्ड बनाना है, पानी में डाल देने का, मस्त पानी में डाल देने का। क्या बोलती पब्लिक, यस और नो? यस और नो? तो भाई इस तरह से हमारा एकदम बढ़िया वाला प्लास्टिक बन जाता था, बॉल, प्लास्टिक का बॉल बन जाता था। उसको हम बोलते हैं थर्मोप्लास्टिक पॉलीमर, जिसको हम क्या करेंगे बच्चा, गर्म करके क्या करेंगे, एक नया रूप रंग दे सकते थे, उसको यूटिलाइजेशन में हम ला सकते थे। और लास्ट होता है हमारे लिए थर्मोसेटिंग पॉलीमर। ध्यान से देखते चल बच्चा, लास्ट हमारे लिए है थर्मोसेटिंग पॉलीमर। थर्मोसेटिंग पॉलीमर क्या होता है सर? थर्मोसेटिंग पॉलीमर वो पॉलीमर है, ध्यान से सुनना बच्चा, थर्मोसेटिंग पॉलीमर वो पॉलीमर है जो भाई पहली बार ही आपको जो बनाना है बना लो, पहली बार ही बनाते समय इनको जो शेप देना है, जो रंग देना है पहले ही दे दो, लेकिन उसके बाद ये भाई इनको गर्म करने पर भी ये क्या होंगे, मेल्ट नहीं होने वाले, डिफ्यूज नहीं होंगे, खराब हो जाएंगे सीधा, इनको ब्रेक नहीं कर सकते, सीधा खराब हो जाएंगे। तो थर्मोसेटिंग की खास बात यह है। और सबसे बड़ी बात, दोनों में मेन डिफरेंस की बात, बात करेंगे, ये लीनियर एंड ब्रांच हो सकता है, जबकि ये नेटवर्क वाला होता है। बैकेलाइट, यूरिया फॉर्मुलेट, ऐसे लोग इसके अंदर आते हैं। चलेगा, आप एक बार जरूर टेक्स्ट बुक रीड करना इस लेक्चर के बाद, आपको लगेगा कि सर वाह क्या बात है, आपको अलग लेवल का मजा आएगा, आपको अलग लेवल का मजा आएगा। चलेगा, चलिए स्टार्ट करते हैं। उसके बाद का कंसेप्ट क्या है sir? Number five polymer, number five polymer भी है क्या सर? बिल्कुल नंबर फाइव पॉलीमर भी है। नंबर फाइव पॉलीमर है आपके लिए based on types of monomers, मतलब किस टाइप का मोनोमर आके अटैक कर रहा है, एक्चुअली किस टाइप का मोनोमर आकर अटैक कर रहा है सर, किस टाइप का मोनोमर अटैक कर सकता है। तो अब हमको पता है कि मोनोमर दो तरह के हो सकते हैं, एक कि हम दो अलग-अलग मोनोमर यूज करें, या तो हम एक ही मोनोमर को बार-बार मिलाएं। मतलब जब हम एक ही मोनोमर को बार-बार मिलाएंगे तो that is called homopolymer. उसको हम क्या बोलेंगे बच्चा? होमोपॉलीमर। जहां पर एक ही मोनोमर का यूज बार-बार किया जा रहा है, बारंबार किया जा रहा है। और ऐसा हो सकता है कि सर हम दूसरा मोनोमर भी लेकर आ रहे हैं, एक मोनोमर के अंदर बी मोनोमर मिला रहे हैं, तो उसको हम बोलेंगे हेट्रोपॉलीमर। क्या बोलेंगे बच्चा? हेट्रोपॉलीमर बोलेंगे। That is also considered as copolymer. नाम तो सुना ही होगा। यहाँ पे थोड़ा सा जरा जगह यूटिलाइज करते हैं हम अच्छे तरीके से, ठीक है। जब अपने पास जगह है तो क्यों टेंशन। चलो देख लो जरा। तो यहां पर कोपॉलीमर, यहां पर होमोपॉलीमर और यहां पर आने वाला है आपके लिए हेट्रोपॉलीमर। ध्यान से देखते चलो, ये हो जाएगा हेट्रोपॉलीमर, जिसको हम बोलेंगे यार ये कोपॉलीमर भी हो सकता है। कोपॉलीमर समझ में आया? कोपॉलीमर का मतलब क्या होता है? एक ऐसा पॉलीमर जो कहीं ना कहीं आपको दो मोनोमर से लेकर बनेगा। बोलो ये बात समझ में आई बच्चा? कोई दिक्कत, कोई डाउट, कहीं पर भी किसी को भी कोई कंफ्यूजन है तो बोल देना। ओ मेरे भाई, based on types of monomer हो गया। Yes sir. Number six, number six क्या है sir? Based on biodegradability. Last है बायोडिग्रेडेबिलिटी।
Degradability based on biodegradability. Sir ये क्या होता है? देखो डिग्रेडेबिलिटी का मतलब है कि कौन जल्दी डिकम्पोज हो रहा है एक तरह से, या कौन डिकम्पोज का प्रोसेस फॉलो करता है। तो इसमें भी दो बंदे आएंगे, एक तो आएगा प्रॉपर आपको बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर। कौन आएगा बच्चा? कि प्रॉपर आपको पता है कि यार बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर, एक तो ये आने वाला है जो डिकम्पोज होगा एक सर्टेन टाइम के बाद, और दूसरा आएगा non biodegradable polymer, non biodegradable polymer. ध्यान से सुनो जरा, दूसरा कौन आएगा बच्चा? नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर। ध्यान से देखना बच्चा। सर बायोडिग्रेडेबल कौन से लोग होते हैं? दो ही तो एग्जांपल है मेरे भाई, याद करके जाओ, नायलॉन टू नायलॉन सिक्स और P H B V. Biodegradable में सिलेक्टेड बंदे हैं, सिलेक्टेड बंदे हैं। आया समझ में? डिग्रेडेबिलिटी का स्पेलिंग थोड़ा झोल लग रहा है, डिग्रेडेबिलिटी का स्पेलिंग में थोड़ा गड़बड़ लग रहा है, चलो सही कर देते हैं। डिग्रेडेबिलिटी है, डिग्रेडेबिलिटी। खुश हो गए? डरो मत, MHT-CET में स्पेलिंग नहीं पूछेंगे। बेस्ड ऑन बायोडिग्रेडेबिलिटी, ठीक है। तो उसमें दो लोग आते हैं, एक आता है बायोडिग्रेडेबल, एक आता है नॉन बायोडिग्रेडेबल। सर बायोडिग्रेडेबल क्या होता है? जो जल्दी से डिकम्पोज हो जाए, एक सर्टेन टाइम के बाद बच्चा क्या हो जाए आपका टूट जाए। और दूसरे को हम क्या बोलेंगे कि सर नॉन बायोडिग्रेडेबल, जो टूटेगा ही नहीं, ब्रेक नहीं होगा, डिकम्पोज नहीं होगा, कुछ भी करो नहीं होने वाला है, कुछ भी कर ले बच्चा नहीं होने वाला है, मतलब नहीं होने वाला है। समझ में आया क्या? कुछ भी कर लो वो डिकम्पोज नहीं। जैसा हमारा नॉर्मल प्लास्टिक एनवायरमेंट में पड़ा हुआ है, सालों से पड़ा हुआ है। आप जाएंगे ना गांव साइड में जहां पे खेत, खेत वो जब जुताई करते हैं, जब खेत को क्या करते हैं, जुताई, जुताई करते हैं बच्चे, ट्रैक्टर जब चलता है तो जब ट्रैक्टर चलता है तो जब खेत की जुताई होती है ना, तो जुताई करते समय आप देखेंगे बहुत सारे प्लास्टिक मिल, मिलते हैं। आप जाके ऑब्जर्व करो, वो कई सालों से ऐसे पड़े हुए हैं, ठीक है। या कहीं पर जब किसी नाले वाले की सफाई होती है तो वहां पे इतना प्लास्टिक मिलता है भाई पूछो ही मत। या कुछ कोई जगह कोई खुदाई कर रहे हैं आप, ठीक है, अगर आप जगह कोई खुदाई कर रहे हो तो खुदाई करते समय भी नीचे बहुत सारी प्लास्टिक चीजें मिलती हैं, प्लास्टिक मिलता है जो वैसा का वैसे ही पड़ा रहता है सालों साल। समझे कि नहीं समझे? मतलब कि सर वो चीजें होती हैं जो हम बोलेंगे नॉन बायोडिग्रेडेबल, ठीक है। बायोडिग्रेडेबल में अपने आप को दिमाग में सेट करके रखो, दो ही एग्जाम्पल है, पी एच बी वी और नायलॉन टू नायलॉन सिक्स, ठीक है। एक और बंदा होता है डेक्स्ट्रॉन करके होता है, बट अभी फिलहाल बुक में तो नहीं है, बट पढ़ के रख सकते हैं डेक्स्ट्रॉन। तो ये चीजें होती हैं। तो ये बच्चा बेसिक ऑफ द चैप्टर अगर मैं बात करूं तो इतना आपको आना ही चाहिए, इतना आपके बारे में इतना आपको मालूम ही होना चाहिए, मतलब ओवरऑल अगर बोलने जाएंगे तो। सर इसके अलावा इस चैप्टर में और क्या क्या करके लेना, मतलब ये तो आप मैं करके ही लूंगा, ये तो मैं करके लूंगा, लेकिन इसके अलावा और क्या करना है मुझे अगर इस चैप्टर में महारत हासिल करनी है तो। तो ध्यान से देख बच्चा, अब इसके अंदर जो है ना नो डाउट इसमें चैप्टर का अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो चैप्टर के अंदर जो मोनोमर्स होते हैं, all मोनोमर्स, ध्यान से सुनो जरा पहले, all मोनोमर्स आपका अच्छे से होना चाहिए। कौन कौन से मोनोमर्स की बात करूंगा मैं? मोनोमर्स मतलब जैसे पॉलीथीन बनाना है तो इथिन का मालूम होना चाहिए। मैंने बोला पॉली एक्राइल अमाइड बनाना है तो एक्राइल अमाइड पता होना चाहिए। पीवीसी बोला मैंने तो विनाइल क्लोराइड मालूम होना चाहिए। ऑर्लोन बोला मैंने तो एक्रिलोनाइट्रिल मालूम होना चाहिए। मतलब आपको मोनोमर अच्छे से पता होना चाहिए। आपको सारे के सारे जो मोनोमर है बच्चा वो एकदम बढ़िया से यहाँ पर पढ़ के लेना होगा। तो यहाँ पर एक टॉपिक आपको निकल रहा है कि मोनोमर अच्छे से आने चाहिए। साथ में जो पॉलीमर है उनके यूजेस बहुत अच्छे से आने चाहिए। यूजेस ऑफ all पॉलीमर्स ये बहुत अच्छे से करके जाओ। ये एक टॉपिक निकलता है जो मैं कहूंगा कि इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर के लिए। नो डाउट आपको यूजेस ऑफ all पॉलीमर करना पड़ेगा और वो अलग लेवल पे घिसाई करनी पड़ेगी, वो एक अलग लेवल पे करनी पड़ेगी। जैसे कि आपको नियोप्रीन का यूजेस क्या होता है, एचडीपी का यूजेस क्या होता है, एलडीपी का क्या होता है। और यूजेस सिर्फ इसी चैप्टर से मत करना, यूजेस के लिए ना आपको ग्रीन chemistry चैप्टर के ऊपर भी जाना पड़ेगा, डिपेंड होना पड़ेगा। बिकॉज कई बार क्वेश्चन निकलता है कि एचडीपी का यूजेस क्या है और वो यूजेस तुम्हारे बुक में है ही नहीं। तुम टेंशन में, पॉलीमर में तो ऐसा कुछ था ही नहीं ऑप्शन में, अब क्या करूं मैं? भाई आप जाके देखेंगे ना तो ग्रीन chemistry में येलो येलो बॉक्स दिया हुआ है, टेक्स्ट बुक निकालो जरा, अभी का अभी जाके चेक करो। हाँ सर येलो येलो बॉक्स दिया है बच्चा, वहां पर भी यूजेस मेंशन किया हुआ है, वहां पर भी अलग अलग पॉलीमर है, अलग अलग यूजेस दिया हुआ है। प्लीज उस यूजेस को भी पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि जब हम यूजेस बोलते हैं किसी भी पॉलीमर का तो हम पॉलीमर चैप्टर ही सोचते हैं, बट सही मायने में वो ग्रीन chemistry से भी आ जाता है क्वेश्चन, जो बहुत ही कम लोग को पता होता है। क्या ये बात समझ में आई? तो ये दो चीजें आप एकदम अच्छे से अपने अगर आप ट्रेन कर लेते हो, इंक्लूडिंग दिस इंफॉर्मेशन, ये जो इंफॉर्मेशन मैंने दिया है इस इंफॉर्मेशन के साथ में ये दो चीजें अगर आप पक्का कर लेते हो तो आपका ये चैप्टर में कमांड अलग लेवल का बन जाएगा, अलग लेवल का बन जाएगा बच्चा। यस सर, इसके अलावा कुछ और स्पेसिफाई करना है क्या आपको? बिल्कुल छोटा सा इंफॉर्मेशन, चैप्टर तो पूरा ही करना है अपने को, नो डाउट, बट मैं ये बताना चाह रहा हूं, ये क्या हो गया भाई? ओ, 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 तुम अपनी जगह पे जाओ, यहां देखो जरा, ये देखो, यहां देखो, अगर आप ऑब्जर्व करेंगे ना तो कुछ सिलेक्टेड आपको कैटलिस्ट मिलेंगे, सिलेक्टेड कैटलिस्ट। मैं बता रहा हूं क्या क्या कैटलिस्ट में आ सकता है। जैसे कि अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो बहुत जगह पे जो कैटलिस्ट होती है ना बच्चा, वो एकदम स्पेसिफिक होती है। जैसे मैंने बोला कि एचडीपीई में बड़ी सिलेक्टेड कैटलिस्ट यूज होती है, जिगलर नेट्टा। अब ये एकदम सिलेक्टेड है, मतलब ये एग्जाम में चांसेस बहुत ज्यादा होंगे, जिगलर नेट्टा कैटलिस्ट हो गया। या फिर एक और आप ले सकते हो जो आपने पढ़ा होगा, टेरिलीन का कैटलिस्ट, याद है किसी को? Zinc acetate and antimony trioxide याद है कि भूल गए? अरे ऐसा कुछ पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है तुम लोग ने? जिगलर नेट्टा, यस सर। उसके अलावा, उसके अलावा क्या बोलती है भाई पब्लिक यहाँ पर? यस, एमसीक्यू, एमसीक्यू रखा है बच्चे मैंने आपके लिए। अगर किसी को ऐसा लग रहा है कि सर आपने एमसीक्यू नहीं कराने वाले क्या आज, भाई एमसीक्यू ना कराए ऐसा कोई दिन होता है कि आपका, आप बताओ मुझे। यस, कभी ऐसा हुआ है एमसीक्यू ना कराऊं मैं? जिंक एसीटेट एंटीमनी, याद है कि नहीं याद है? यस बोलो। इसके अलावा, इसके अलावा अगर मैं बोलूं कि नायलॉन सिक्स में क्या होता है, याद है किसी को? नायलॉन सिक्स में कैटलिस्ट जरा बताएगा कोई ऐसा है जो मुझे बता सकता है कि नायलॉन सिक्स में क्या कैटलिस्ट आप यूज करते हो? कभी पूछ ले तो आप क्या करोगे? सर पता नहीं, एच टू ओ यूज करते हैं स्पेसिफिक कंडीशन के साथ में, स्पेसिफिक टेम्परेचर के साथ में, 500 प्लस टेम्परेचर भी रहता है। इसके अलावा और बताओ जरा, आपको पता है जनरल केसेस में एंटीमनी ट्राइऑक्साइड, बहुत बढ़िया भाई सार्थक, बहुत बढ़िया। इसके अलावा जरा चेक करो, एक और मैंने आपको बता रहा हूं, जनरली जो डबल बॉन्ड वाले लोग होते हैं उनमें ना पेरोक्साइड एज अ कैटलिस्ट आता है। ये बात कितने लोगों को पता है? जल्दी से बोल बच्चा, कितने लोगों को मालूम है कि यस सर ये अपने को मालूम है, हम लोगों ने पढ़ा हुआ है कि मैक्सिमम केसेस में जब कभी भी आप जैसे कि एलडीपी ले लेते हो, एचडीपी ले लेते हो, एचडीपी में तो जिगलर नेट्टा है, एलडीपी में ट्रेसेस ऑफ ऑक्सीजन यूज करते हैं हम लोग। एलडीपी में क्या होता है कैटलिस्ट के रूप में ट्रेसेस ऑफ ऑक्सीजन होता है। और जो डबल बॉन्ड बनाते हैं मोस्ट ऑफ, जैसे इथिन हो गया, पॉलीथीन हो गया, उसमें peroxide as a catalyst use होता है। मालूम है कि नहीं मालूम है मेरे भाई? यस यस यस, मालूम है कि नहीं मालूम है? यस सर बिल्कुल मालूम है। तो ये चीजें हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं। तो कैटलिस्ट एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। इसके अलावा और भी कुछ इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, आ, जैसे कि कुछ एग्जांपल्स ऐसे भी होते हैं, जैसे देख लो यहाँ पर एक, आ, C F two double bond, yes यहाँ पर देखो, ये आपको मैं दिखाता हूं, इसको हम बोलते हैं टेफ्लॉन। आपको पता है टेफ्लॉन में भी एक स्पेसिफिक कैटलिस्ट यूज होता है, मालूम है आपको? टेफ्लॉन जो कंपोनेंट है ना बच्चा, उसमें एक स्पेसिफिक कैटलिस्ट यूज होता है, बहुत कम लोग को मालूम होगा, मैं दिखाता हूं आपको। ये टेक्स्ट बुक पढ़ने का पूरा कमाल होगा, जितना ज्यादा आप टेक्स्ट बुक पढ़े रहेंगे उतना आपको कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। देखो थोड़ा जगह की जरा कम, कमी चल रही है, ये देखो जरा। तो यहां पर मैं बताना चाहूंगा कि टेफ्लॉन के केसेस में भी, इनफैक्ट मेरा पहला क्वेश्चन ही उससे रिलेटेड था, दिख रहा है। टेफ्लॉन के अंदर पता है क्या होता है? जरा बताओ टेफ्लॉन में कौन सा कैटलिस्ट यूज होता है? बोलो बच्चा।
लास्ट कंटेंट, टेफ्लॉन में कौन सा कैटलिस्ट यूज होता है? Everyone in the chat box, MCQ लो ना सर प्लीज। अरे लेने वाला हूं ना मेरे बच्चा, टेंशन क्यों ले रहा है तू? जल्दी से बोलो टेफ्लॉन में कौन सा कैटलिस्ट होता है? नहीं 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 नहीं, टेफ्लॉन की बात कर रहा हूं। कौन सा, कौन होता है sir Teflon? C F two double one C F two की बात कर रहा हूं। तुम जल्दबाजी में गलती मत कर बच्चा। टेफ्लॉन के अंदर टेक्स्ट बुक लेके जरा पढ़ो, देखो वहां पर क्या लिखा हुआ है, क्या बोला गया है, तो समझ में आएगा आपको। जल्दी बोल बच्चा। सर पेरोक्साइड यूज कर सकते हैं, बिल्कुल सही। और क्या, क्योंकि पेरोक्साइड क्यों यूज करते हैं? क्योंकि डबल बॉन्ड है, तो पेरोक्साइड तो बनता है, जो भी डबल बॉन्ड है उसमें पेरोक्साइड तो बनेगा। लेकिन उसके अलावा और क्या ले सकते हैं, तो अमोनियम पर सल्फेट, ये भी एक बढ़िया कैटलिस्ट होता है, बहुत कम लोग को मालूम होता है। क्यों बहुत कम लोग को मालूम होता है? क्योंकि lack of text book reading, text book की रीडिंग ज्यादा करते नहीं आप लोग, इसलिए फंस जाते हो। आया समझ में? टेक्स्ट बुक की रीडिंग करेंगे तो मजा आएगा आपको। ये कोई दिक्कत है बच्चा, कोई डाउट है? क्या मैं ये उम्मीद करूं कि ये जो पहला पेज दिख रहा है ना आपको, ये हार्ट ऑफ द पॉलीमर हो गया एक तरह से। ये क्या बन गया बच्चा? टेफ्लॉन पेरोक्साइड। इसके अलावा बच्चा पूछ रहा हूं सौम्या, टेफ्लॉन में पेरोक्साइड तो होता ही है, लेकिन उसके अलावा, उसके अलावा अगर पेरोक्साइड ऑप्शन में नहीं आया तो क्या करोगे? अमोनियम पर सल्फेट मार्क करके आना। और ये हार्ट ऑफ द पॉलीमर हो चुका है, जो मैंने आधे घंटे के अंदर कम से कम मैंने पूरा चैप्टर आपको समझा दिया एक बढ़िया तरीके से। मैं हट जाता हूं थोड़ा सा, आप जरा देख लो एक बार, माहौल जरा सेट कर लो, क्योंकि अब शुरू होने जा रहा है आपके लिए एमसीक्यू का सेशन। मोस्ट ऑफ चीजें मैंने यहाँ पर एकदम क्लियर कट आपको बता दी है, चैप्टर में एकदम पूरा समझा दिया है कि किस तरह से क्या चैप्टर है। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि हर एक बच्चा इस चीज को समझ पा रहा होगा। यस और नो, क्लियर है बच्चा? यस। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस बड़े ही प्यारे से कंसेप्ट को एमसीक्यू के फॉर्मेट में। ये रहा आपके सामने 2021 का पहला question MCQ. Are you ready? Are you ready? Are you ready? जल्दी बोलो। Yes sir, we are ever ready. हम रेडी नहीं, हम एवर रेडी हैं। तो चलिए ये रहा आपके सामने क्वेश्चन, और आज इस पूरे क्वेश्चन के साथ हम इस चैप्टर को भी खत्म करेंगे, बिकॉज इस चैप्टर में बच्चा एक चैप्टर से दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और मैं लगभग इतना क्वेश्चन लेने वाला हूं कि जितना आपको लगे कि यार इतना करके मेरा आराम से हो सकता है, या मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन मैं बोल सकता हूं कि हाँ ये मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं, चलेगा। तो ये रहा आपके सामने 2021 का क्वेश्चन। एवर रेडी हो जाओ, एकदम तैयार मोड में आ जाओ। ये रहा आपके सामने 2021 का क्वेश्चन, बहुत ही जबरदस्त तरीके से। विच फ्री रेडिकल इनिशिएटर, फिर से देख लो जरा, which free radical initiator is used as polymerization of tetrafluoroethylene. Tetrafluoroethylene नाम सुना है? यस सर, सुनाओ नाम, बोलो। टेट्राफ्लोरोइथिलीन क्या होता है sir? C F two double bond C F two, इसको बोलते हैं टेट्राफ्लोरोइथिलीन। अभी पीछे मैं यही बता रहा था कि इस, ये मोनोमर है, इसका जब हम पॉलीमराइजेशन करेंगे ना तो हम कैटलिस्ट में क्या लेते हैं सर, ये कहां से पता चलेगा? इसलिए मैं बोल रहा हूं कि आपको ये लेक्चर को अच्छे से देखो, साथ में टेक्स्ट बुक भी रीड करो। तो आपके पास ऑप्शन में पेरोक्साइड होना चाहिए था, है क्या? एसिटाइल पेरोक्साइड है सर, जिंक एसिटेट है, अमोनियम पर सल्फेट है, टाइटेनियम टेट्राक्लोराइड है। अब सर पेरोक्साइड हमारे बुक में ना दिया जरूर है, लेकिन स्पेसिफाई नहीं किया कौन सा पेरोक्साइड, सिर्फ पेरोक्साइड लिखा है, जबकि अमोनियम पर सल्फेट स्पेसिफाई कर दिया यहां पर। तो क्योंकि पेरोक्साइड बच्चा बहुत सारा होता है, benzoyl peroxide, acetyl peroxide, hydrogen peroxide, sodium peroxide, sir कौन सा पेरोक्साइड लेना है? तो यहां पर उसने एसिटाइल पेरोक्साइड स्पेसिफाई किया, जबकि ऐसा कुछ पेरोक्साइड हमारे बुक में दिया नहीं है एसिटाइल के नाम पे। तो इसके रिस्पेक्ट में अगर मैं जाऊंगा तो मुझे पता चलेगा कि यार ammonium persulphate is more accurate, accurate, accurate answer. तो ये एक ट्रिकी क्वेश्चन है, 2021 में आया था। बहुत सारे लोगों ने एक बोलते हैं ना कि बल्क ऑफ स्टूडेंट ने इसको टिक मार्क किया था एसिटाइल पेरोक्साइड जो गलत हो गया था। अगर आप टेक्स्ट बुक को फॉलो करेंगे, एक एक लाइन को पढ़ेंगे, तब आपको ये समझ में आया होगा कि हाँ सर हमको समझ में आ गया, ये D answer, sorry A answer नहीं है, सी आंसर है। सबको समझा कैसे आया ये? कोई दिक्कत बच्चा, कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? चीजें एकदम आसान हो गई। कोई कंफ्यूजन है किसी को भी, कोई डाउट है? नहीं सर। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए चमचमाता हुआ। यस देख लो अगला क्वेश्चन क्या है सर, आप जरा बताओ अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है कि identify homopolymer from the following. 2021 का क्वेश्चन बहुत ही मजेदार तरीके से लग रहा है देख के। 2021 का क्या क्वेश्चन है भाई, मजा आ गया देख के। बोल रहे हैं कि होमोपॉलीमर पहचानो। क्या पहचानने के लिए बोला है बच्चा? Identify homopolymer from the following. Sir homo मतलब क्या होता है? सेम। अभी तो मैं पीछे बता रहा था होमो मतलब सेम सेम, तो पीएचवीवी अलग है। टेफ्लॉन सर होमो हो सकता है, बैकेलाइट नायलॉन 6 में अलग अलग लोग मिल, मिलेंगे, तो टेफ्लॉन हमारा सही आंसर होगा बिकॉज वो C F two double bond C F two से ही बनता है। तो यहां पर जो मोनोमर दिख रहा है मुझे वो सिर्फ एक ही टाइप का मोनोमर मुझे एन टाइम मिलेगा। इसका मतलब कि हमारा जो मोर एक्यूरेट आंसर होगा वो नंबर बी होगा, that is totally correct answer. कोई कंफ्यूजन कहीं पर भी किसी को भी? अगला क्वेश्चन आपके लिए 2022, ओ my God, 2022 के क्वेश्चन आते हैं ना भाई, और 2023 के आते हैं, चेहरे पे चमक आ जाती है कि सर ये एकदम रिसेंट वाले हैं, मतलब कि एग्जामिनर के माइंड में क्या चल रहा है यहां से हमको पता चल जाता है कि एग्जामिनर क्या सोच रहा होगा। जल्दी से दिमाग चलाओ, आंसर बताओ। Which from the following polymer is used, which from the following polymer is used to obtain bristle for brushes? ये तो पढ़ा हुआ लग रहा है यार, ब्रिसल फॉर ब्रशेस, ब्रशेस की जो कूंची बनती है उसके लिए हम कौन सा पॉलीमर यूज करते हैं? जल्दी से दिमाग चलाओ और आंसर बताओ फटाफट, जल्दी बोल बच्चे, इंतजार किया जा रहा है आपका।
बढ़िया तरीके से। Yes yes yes, answer chat में बरसने चाहिए, उड़ने चाहिए आंसर। पक्का डी लॉक कर दिया जाए? ओके, एकदम सही आंसर है nylon six comma six. Nylon six comma six के नीचे आप जाके देखेंगे तो आपको वहां पे क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि जो brushes for, uh, bristle for brushes, मतलब ब्रशेस की जो कुची बनती है उसके लिए हम नायलॉन सिक्स कॉमा सिक्स के ऊपर ट्रस्ट कर सकते हैं, इसका यूज कर सकते हैं। Identify the polystyrene for household purposes. देखो यहाँ पर अब ये क्वेश्चन अगर आप ऑब्जर्व करेंगे ना तो ये भले ये यहाँ पे दिख रहा है, लेकिन अगर मैं आपको बता दूं, क्योंकि मैं चैप्टर पूरा एनालिसिस किया है मैंने, तो मुझे पता है कि किस चैप्टर से ये सही मायने में क्वेश्चन है। ये ग्रीन Chemistry का क्वेश्चन है, जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं ग्रीन Chemistry का क्वेश्चन है। ये सही मायने में पॉलीमर का नहीं है, बट सर पॉलीमर में तो पूछा गया यूजेस, और पॉलिस्ट्रीन तो पॉलीमर का ही कंसेप्ट है, तो ग्रीन Chemistry कैसे हो सकता है? यही तो गड़बड़ करते हैं बहुत से लोग, बहुत से लोग गड़बड़ करते हैं। आप पॉलिस्ट्रीन को अच्छे से पढ़ के जाते हो मतलब पॉलीमर में, और वहां पर पॉलिस्ट, पॉली, पॉलीमर चैप्टर में क्या बोला मालूम है? पॉलिस्ट्रीन से थर्मोकोल बनता है जो कि बायोडिग्रेडेबल नहीं होता, उसको बैन कर दिया गया है। जाके देखो लास्ट पेज पे आपको मिलेगा, टेक्स्ट बुक के लास्ट पेज पे देखो आपको मिलेगा कि हाँ सर इसको तो बैन कर दिया गया पॉलिस्ट्रीन को। Polystyrene is totally ban because ये एनवायरमेंट को क्या करता है, हार्म करता है। तो सर फिर ये कैसे आ गया, हाउस होल्ड पर्पज में कैसे यूज करेंगे? ग्रीन Chemistry में आपको बोला गया कि इसका यूज हम डी, अ, डिस्पोजल कप्स और ये सब बनाने के लिए करते हैं। याद है कि नहीं याद है? यस, चलिए बोलिए जल्दी से, what is the correct answer? To prepare bottles for storage of mouth wash नहीं, to manufacture disposal cups and plates. Yes yes yes, ये बी आंसर एकदम सही आंसर है हमारा। चेक कर बच्चा, क्या बात है, to obtain disposal cups and plates, बिल्कुल सही आंसर है, कोई दिक्कत नहीं यहां पर। अगला क्वेश्चन 2023 का, ओ my God, 2023 के क्वेश्चन आ गए भाई। इसकी तो हमको तलाश थी, इसकी तो हमें बड़े बेसब्री से तलाश थी। क्या बोला है क्वेश्चन में? आइडेंटिफाई होमोपॉलीमर, 2022 के जैसा ही दिख रहा है क्वेश्चन। होमोपॉलीमर बोला है पहचानने के लिए, और बोला है किसका ये होमोपॉलीमर होगा। तो जरा दिमाग चलाते हैं, पॉलीएक्रिलोनाइट्रिल होगा, ग्लिप्टल होगा। सर ये सब कहां से आ रहा है? अगर आप ऑब्जर्व करेंगे ना बच्चा, तो आपके बुक में ना एक टेबल दिया हुआ है, मालूम है आप लोग को? एक टेबल दिया हुआ है, हाँ सर थोड़ा बहुत मालूम है। तो उस टेबल के अंदर ना ये ग्लिप्टल, पॉलीकार्बोनेट, ये दोनों दिए हुए हैं। हालांकि बुना एस और पॉलीएक्रिलोनाइट्रिल तो कोई बड़ी बात नहीं है, तो आपको मालूम है क्या होते हैं। और होमोपॉलीमर बोला है तो पॉलीएक्रिलोनाइट्रिल को आप बिंदास मार्क करेंगे, क्योंकि पॉलीएक्रिलोनाइट्रिल जो होता है ना बच्चा, वो सिंपल है, वो एक्रिलोनाइट्रिल से निकलता है। सर फॉर्मूला कैसा बनता है? C H two double bond C H C N, ये ऐसा होता है। इसको अगर जब हम पॉलीमरेशन करेंगे तब हमारा राइट आंसर बनता है। कुछ याद आ रहा है? इसको हम बोलते हैं एक्रिलोनाइट्रिल। क्या बोलते हैं बच्चा? एक्रिलोनाइट्रिल बोलते हैं। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? पॉली एक्रिलोनाइट्रिल याद रहेगा अच्छे से, that is the homopolymer है। आप देखो क्वेश्चन इजी था, 2022 वाला क्वेश्चन जैसा ही लग रहा है, लेकिन आप इसके ऑप्शंस ग्लिप्टल, पॉलीकार्बोनेट ऐसे ऐसे ऑप्शन दे रहे हैं ताकि तुम थोड़ा सा कंफ्यूज हो। और कभी-कभी ऑप्शन डेंजर भी दे सकते हैं कि वो ऑप्शन दे देंगे जो तुम्हारे टेबल में लास्ट पेज पे दिया हुआ है और बहुत से लोग उसको हल्के में लेके जाते हैं। अभी मैंने पीछे क्या बताया आपको कि पूरा का पूरा आपको करके जाना पड़ेगा, हर एक लाइन करके जानी पड़ेगी। अगला क्वेश्चन 2023 के लिए जरा देखो। ओहो हो हो, क्या बात है सर, क्या बढ़िया क्वेश्चन है। क्या पूछा है भाई, बोला है कि which of the following polymer is obtained from C two F two F four, sorry C two F four. C two F four पता है, इसको भी देख के लोग कंफ्यूज होते हैं, सर ये कौन सा केमिकल है। अरे मेरे भाई पहचानो, अरे दीवानो मुझे पहचानो, मैं हूँ कौन, मैं हूँ कौन, मैं हूँ टेट्रा फ्लोरो इथिलीन। मैं कौन हूँ, टेट्रा फ्लोरो इथिलीन हूँ। मुझसे क्या बनता है, टेफ्लॉन बनता है, टेफ्लॉन बनाया जाता है। तो राइट आंसर हो गया आपके लिए D, Teflon is the correct answer. 2023 के क्वेश्चन इजी है, लेकिन थोड़ा थोड़ा घुमा रहा है, पर्पजली ऐसे रोटेट कर रहा है क्वेश्चन को ताकि आप हल्का सा बेहोश हो जाओ। अगला क्वेश्चन 2021 का, मस्त एकदम चमचमाता हुआ मुस्कुराता हुआ, देख ले बच्चा क्या बढ़िया क्वेश्चन है। Which among the following monomer is used to prepare PVC? Monomer is used to prepare PVC, polyvinyl chloride. जल्दी से देखो क्वेश्चन और आंसर दो एवरीवन, फटाफट दिमाग चलाओ, जल्दी बोल बच्चा, जल्दी से आंसर दो। What is the correct answer? Which among the following monomers is used to prepare PVC? PVC मतलब क्या सर? पॉलीविनाइल क्लोराइड। जी हाँ, पॉलीविनाइल क्लोराइड। तो सर पॉलीविनाइल क्लोराइड बनाने के लिए तो हमको बड़ा सिंपल सा आंसर है, विनाइल क्लोराइड कैसा दिखता होगा? कुछ ऐसा दिखता होगा। लेकिन सर हमको ऐसा कुछ दिया ही नहीं है, हमको तो बॉन्ड लाइन के फॉर्मूले के रूप में पूछ रहा है। कोई बात नहीं, एक कार्बन, दो कार्बन, दूसरे कार्बन से सीएल अटैच है, यहाँ पे डबल बॉन्ड लगा दो। ऐसा कुछ दिया है क्या? हाँ सर ऐसा कुछ तो दिया होगा या दिया जाना चाहिए, ये तो बनता है, दिया जाना चाहिए। क्या ये बी आंसर हो सकता है? यस सर। क्यों? क्योंकि एक कार्बन, दो कार्बन, दूसरे कार्बन से सीएल अटैच है। बोलो समझ में आया बी आंसर कैसे आया? कोई दिक्कत है बच्चा? कोई डाउट है? अगला क्वेश्चन 2021 का बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत मजेदार भी लग रहा है। बोल रहे हैं इसमें से थर्मोसेटिंग पॉलीमर कौन सा है? अब थर्मोसेटिंग लास्ट में जब मैं बता रहा तभी मैंने बोला था कि ये नेटवर्क वाले होते हैं, क्रॉस लिंक पॉलीमर होते हैं, सब लोग इनको सब, सब लोग इस रूप में नहीं बनते हैं। बैकेलाइट, यूरिया फॉर्मल्डिहाइड जो हार्ड होते हैं वो इस रूप में आते हैं, सही बात है। तो मतलब सर आप कहना चाह रहे हो कि which of the following is a thermosetting polymer, तो हम बोलेंगे yes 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 yes, Bakelite is the totally correct answer, Bakelite is the totally correct answer. Bakelite जो है बच्चा वो आपका थर्मोसेटिंग पॉलीमर में फिट बैठेगा, बिकॉज वो आपका बोलते हैं ना कि हाई मॉलिक्यूलर वेट वाला या फिर क्रॉस लिंकिंग वाला पॉलीमर के रूप में एग्जिस्ट करता है। 2022 के क्वेश्चन, 2022 के एकदम बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, ट्रस्ट करो, बहुत मजेदार क्वेश्चन है, ठीक है। क्या बोल रहे हैं बच्चा, which of the following statement is not correct. देखो यहाँ पर क्वेश्चन को ना, ऐसा क्वेश्चन बहुत आता है, मतलब पूरे सिटी में ऐसा क्वेश्चन की बौछार होती है, जहाँ पर बोलेंगे कि ये स्टेटमेंट सही नहीं है, वो स्टेटमेंट सही नहीं है, चलो बताओ ये है वो है, ऐसे अलग अलग पर्पजली पूछेंगे तुमको, पर्पजली ये पूछते हैं ताकि तुम कंफ्यूज हो जाओ, ठीक है। और क्या बोल रहा है जरा समझ लो पहले, it is vulcanised rubber, yes ये वल्कनाइज हो सकता है, नो डाउट बुना एस है, ये पॉसिबिलिटी है, वल्कनाइज हो सकता है। Mechanical strength of Buna S is less than the natural rubber, तो ये थोड़ा झोल लग रहा है मुझे, हजम नहीं हो रहा है सही तरीके से। भाई ऐसा कैसा हो सकता है कि मतलब मैकेनिकल स्ट्रेंथ बुना एस का कम हो गया नेचुरल रबर से, और नेचुरल रबर आपको पता है बिल्कुल दही जैसा होता है, बिल्कुल मिल्क, मिल्क दही जैसा समझ लो आप, ठीक है, कि एकदम बिल्कुल लूज होता है एक तरह से। तो उसके सामने हमारा बुना एस तो काफी स्ट्रांग है, because Buna S, uh, strongly recommended in tyre industry, आपको पता है कि नहीं, इसको टायर इंडस्ट्री में बहुत तेजी से यूज किया जाता है। तो राइट आंसर होगा नंबर बी, ये गलत स्टेटमेंट है। पूछा है which statement is not true about Buna S, yes मैं डिसएग्री करता हूं कि वो मैकेनिकल उसका जो है कि बच्चा नेचुरल रबर से कहीं ज्यादा होगा, बट यहां पर बोला है लेस देन नेचुरल रबर, तो मैं बिल्कुल भी इस बात से सहमत नहीं हूं और इसलिए हमारा आंसर बी की तरफ जा रहा है, जबकि ये इलास्टोमर है और कोपॉलीमर होता ही है, वो बाय डिफॉल्ट, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए जो 2022 का क्वेश्चन है, 2022 का क्वेश्चन है, बोला है एचडीपीई का यूज आइडेंटिफाई करो। अब आपको अगर मैं बता दूं ना कि एचडीपीई का यूज हमारे पॉलीमर चैप्टर में बड़ा ही लिमिटेड दिया हुआ है, बहुत लिमिटेड दिया है, मतलब आप उससे अंदाजा ही नहीं लगा सकते कि सर इसमें कौन सा यूज आएगा, आप बिल्कुल अंदाजा नहीं लगा सकते। सर ऐसे केसेस में हम क्या करें, ऐसे केसेस में बच्चा आपको ग्रीन Chemistry पढ़नी पड़ेगी, अदरवाइज आप इस क्वेश्चन को टैकल करने में फंसेंगे, गारंटी है फंस जाएँगे। यस, ये बोल सकता हूं मैं कि आपको बहुत मुश्किल होगा इसको सही तरीके से टैकल करना। ग्रीन Chemistry का क्वेश्चन अगर आपने नहीं पढ़ा होगा, चैप्टर नहीं पढ़ा होगा, तो ये क्वेश्चन आप बड़ा मुश्किल से कर पाएँगे, because हमें पता है कि एचडीपी जो होता है ना बच्चा हार्ड प्लास्टिक है, हार्ड चीजों को बनाने के लिए यूज करते हैं, तो it is obtain to bag use for shopping नहीं, ये तो एलडीपी का काम होता था बैग और चीजें बनाने। Manufacture of the disposal cups ये पॉलिस्टीन होता था। Manufacture of bottles to store shampoo ये लग रहा है थोड़ा सा। टू प्रिपेयर ड्रिंकिंग स्ट्रॉ, ये स्ट्रॉ बहुत लूज होता है, तो अभी फिलहाल हार्ड चीजों के हिसाब से मुझे सी आंसर मिल रहा है। और अगर आप जाके ग्रीन Chemistry का टॉपिक पढ़ेंगे, येलो येलो बॉक्स पढ़ेंगे, तब आपको सी आंसर सही आता हुआ नजर भी आएगा कि हाँ सर आप सही बोले थे, वहाँ पर ऐसा बोला है कि यहाँ पर स्टोर शैम्पू बॉटल बनाने के लिए हम क्या करते हैं बच्चा यूज करते हैं। शैम्पू बॉटल काफी हार्ड होती है अपने आप में, ठीक है, स्ट्रॉ के कंपेयर में तो काफी हार्ड रहेगी। यस और नो? यस यस यस। कोई डाउट है बच्चा? कोई कंफ्यूजन? चीजें एकदम आसान हो रही है। यूज ऑफ एचडीपी समझा? 2023 का क्वेश्चन देखो, आपको मजा ही आ जाएगा देख के। 2023 के क्वेश्चन इजी है। पॉलीमर सब देखो, एक एक, एक होता है कि चैप्टर की पहुँच। अब चैप्टर अगर 10 पेज का है तो 10 पेज में से ही पूछेंगे, अब थोड़े कि तुमको कुछ अलग से बाहर से पूछेंगे। तो एक चीज हमेशा याद रखो, यस आवाज तो क्लियर आ रही है बच्चा, आवाज कैसा स्लो बोल रहे हैं मुझे वो नहीं समझ में आ रहा यार। आवाज तो काफी क्लियर आ रही है। आज मैं ट्राई करता हूँ, कल परसों में नया, अगले लेक्चर से मैं नया माइक ले लेता हूँ, ठीक है। आज ऑर्डर कर देते हैं, अगले लेक्चर में नया माइक आ जाएगा। बट मुझे आवाज़ फिलहाल हमारे यहाँ पर सही लग रही है, मैंने चेक करके देखा तो आवाज़ सही आ रही थी, ठीक है। चलिए, which from the following polymer is grouped into category of elastomer. Elastomer के लोग कौन से इसमें से, किसको हम बोलेंगे ये इलास्टोमर वाला बंदा है? क्या नायलॉन इलास्टोमर है? नहीं सर, नायलॉन तो नायलॉन होता है भाई। बुना एस, बुना एस रबर होता है, पढ़ा होगा आप लोगों ने। टेरिलीन बिल्कुल नहीं, पॉलीथीन बिल्कुल नहीं। तो इसमें कैटेगरी की बात करेंगे तो बुना एस बिल्कुल ये रबर है, आपने पढ़ा था कि बुना एस जो होता है बच्चा, इसको ब्यूटाडाइन और स्ट्रीन के नाम से जानते हैं। ये ब्यूटाडाइन और स्ट्रीन का कॉम्बिनेशन होता है। किसका कॉम्बिनेशन है बच्चा? ब्यूटाडाइन प्लस स्ट्रीन का कॉम्बिनेशन है, ब्यूटाडाइन प्लस स्ट्रीन का कॉम्बिनेशन है, ठीक है। तो ये ब्यूटाडाइन और स्ट्रीन का कॉम्बिनेशन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 2023 का बहुत प्यारा सा क्वेश्चन। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं 2023 में जो पूछा गया था इस साल, तो देख लेते हैं क्या होने वाला है। तो 2023 का ये जो क्वेश्चन दिख रहा है, दिमाग चलाते रहो, identify linear polymer. Linear polymer बोला यार, लीनियर पॉलीमर का मतलब क्या होता है? जिसमें ब्रांचेस नहीं होंगे। अब लीनियर पॉलीमर है कौन? अब अगर हम ऑप्शन को अच्छे से पढ़े तो हाई डेंसिटी पॉलीथीन जो होता है लीनियर होता है। लो डेंसिटी वाले को हमने ब्रांच नाम दिया था, सामने से बोला था कि तो भाई ब्रांच रहेगा, नेटवर्क वाला है, नेटवर्क वाला है। तो लीनियर का मतलब हमने क्लासिफिकेशन में स्पेसिफाई किया था, वहां पर लो डेंसिटी पॉलीथीन ब्रांच होता है। और एचडीपी जो हमारा होता है लीनियर पॉलीमर होता है, इथिन से बनता है, एकदम सही जवाब है। इसके अंदर स्पेसिफिक कैटलिस्ट यूज किया जाता है जिसका नाम है जिगलर नेट्टा। तो ये हमारे लीनियर होते हैं। इनकी बात करेंगे तो ये ब्रांच जो होंगे और ये दोनों के दोनों भाई साहब जो है कि, आ, क्रॉस लिंक वाले होंगे। ये कौन से होंगे बच्चा? क्रॉस लिंक्ड वाले होंगे। चलेगा, तो ये आपके लिए काफी इजी रहेगा। जैसे हम कॉन्सेप्ट के साथ आगे सीखते जा रहे हैं कि किस तरह से, देखो इसका अपोजिट पूछ दिया है। 2021 में क्वेश्चन आया था और 2023 में क्वेश्चन उसी से रिलेटेड पूछा गया, तो कहीं ना कहीं क्वेश्चन को थोड़ा बहुत मॉडिफाई करते हैं। यहां पूछा कि ब्रांच कौन है, देखो इसमें क्वेश्चन को घुमा दिया, पूछ रहा है ब्रांच पॉलीमर कौन है। ब्रांच पॉलीमर कौन है बच्चा? सर ब्रांच पॉलीमर तो एलडीपी होता है, आपने अभी पीछे पीछे बताया। देखो यहां पर मैंने बोला लो डेंसिटी पॉलीथीन ब्रांच होता है। अब यहां पर 2021 में ऑलरेडी ऐसा क्वेश्चन आ चुके थे कि ब्रांच वाला कौन है, तो आप बोलेंगे sir low density polythene. Low density polythene is a branch polymer without any doubt, कोई दिक्कत नहीं, कोई कंफ्यूजन नहीं, एकदम परफेक्ट रास्ते से हमको समझ में आ रहा है कि हाँ भाई ब्रांच वाला है ये। कौन सा बंदा है ये? ब्रांच वाला बंदा है। कोई डाउट है बच्चा? यस, चीजें एकदम आसान हो रही हैं, मस्त मजा आ रहा है। और कोई दिक्कत है जरा बोलो यहां पर। यस, आगे बढ़ा जाए, बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए, which of the following polymer is obtained from epsilon caprolactam. Epsilon caprolactam की बात कर रहे हैं, एप्सिलॉन कैप्रोलैक्टम। जरा देखते हैं कि सर ये बनता कैसे होगा। पहले दिमाग चला लो, कॉन्सेप्ट के साथ खेल रहे हैं हम लोग इस समय, तो ऑब्वियस सी बात है कैसे बनता वो भी दिखाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ एप्सिलॉन कैप्रोलैक्टम के लिए बेसिक रिक्वायरमेंट जो होती है, अमाइड से निकलते हैं ये लोग, फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट दिख रहा है। इसका मैंने कर दिया पॉलीमराइजेशन, पानी के प्रेजेंस में करते हैं, बॉन्ड टूट जाएगा। बॉन्ड टूटेगा तो क्या बनेगा, बॉन्ड टूटेगा ना तब ये कुछ ऐसा बन जाएगा। देखना बच्चा, ये 5 बार और ये एन एच, ये कुछ ऐसा बन जाएगा। इसको हम बोलेंगे नायलॉन 6। हमको क्वेश्चन में क्या पूछा है, कैप्रोलैक्टम से क्या बनता है, तो इसका नाम है एप्सिलॉन कैप्रोलैक्टम। क्वेश्चन को देखते चलो, आपको भी फील आ जाएगा सर इसमें नायलॉन 6 बनेगा। बिल्कुल सही जवाब। अगर आप कैप्रोलैक्टम की बात करेंगे तो नो डाउट यही आंसर होने वाला है। 2021 का क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, देख सकते हैं आप लोग। यस, मजा आ गया। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, जल्दी से दिमाग चलाओ, फटाफट आंसर दो। What will be the correct answer for this question. जल्दी, रॉ मटेरियल क्या होता है सर नायलॉन 6 का? नायलॉन 6 का रॉ मटेरियल ही बच्चा होता है कैप्रोलैक्टम, ठीक है, उसी को बोलते हैं मोनोमर। क्या बोलते हैं बच्चा? मोनोमर बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है 2022 का, ओ my god, transport of gasoline. कुछ तो एक हार्ड रबर का यूज करते थे इसके अंदर, अगर आपको याद होगा तो। तो यहाँ पर आंसर जरा बताओ, which of the following, which of the following polymer is used to obtain hose pipe for transport of gasoline. जल्दी से बोलो चैट बॉक्स में। रबर याद होगा तो भी आप कर सकते हो, थोड़ा बहुत अगर आपको मालूम है कि हाँ सर रबर से हम रिलेट करते हैं। और बहुत सारे बच्चे बोले सर इसमें तीन तीन रबर दिया है, हमारे साथ ये बंदा खेल खेल रहा है सर, आपने बोला रबर रहेगा, ये भाई साहब ने तीन तीन रबर चिपका दिया, बोला लो अब बताओ कौन सा आंसर होगा। बोलो बुना एंड रबर, नियोप्रीन रबर, बुना एस रबर, सर चल क्या रहा है सर, ये क्या चल रहा है ये, मतलब क्या मार्क करूँ मैं इसके अंदर, इतने सारे रबर दे दिए। बच्चा राइट आंसर है नियोप्रीन, टेक्स्ट बुक है, आपको पढ़ना पड़ेगा, यूजेज है, गैसोलाइन वर्ड आपने नियोप्रीन में यूज किया होगा, ठीक है। अब समझ में आ रहा है कि मैंने पहले लेक्चर में, जो आज का जो मेरा पहला स्टार्टिंग का लेक्चर था, पहले पेज पर मैंने क्या बताया था, जाके फिर से देखना स्टार्टिंग से लेक्चर, उसमें पहले पेज में मैंने सारी डिटेलिंग दी हुई है कि आपको क्या क्या करना है, क्या क्या करना है। समझ में आया बच्चा? यस यस, यस स्प्रेडिंग स्माइल सर, आपके फॉर्मूला बुक में कंसेप्ट भी, हाँ बच्चा मेरे फॉर्मूला बुक में ना क्विक कंसेप्ट भी दिए हुए, क्विक कंसेप्ट भी दिए हुए, यस मैं भी एग्री कर रहा हूँ, क्विक कंसेप्ट दिए हुए कि आप उसको देख के क्विक तरीके से सारे मोनोमर मैंने लिखा दिया है, सारे जितने पॉलीमर होते हैं ना उन सबके मोनोमर मैंने लिखा दिए शॉर्टकट में। पॉलीमर के अंदर रिएक्शन की बात करें तो पूरे टाइटल लिखा दिया, माइंड मैपिंग होती है ना, जैसे कि एक टाइटल फ्रॉम अल्कोहल, उसके अंदर H X, H B R, H C L, फिर उसके बाद S O C L two, P X three, P S, मतलब इस तरह से पूरा मैंने पूरा जो रिएक्शन है वो करके दिया है। न्यूमेरिकल वाले चैप्टर में फॉर्मूला पूरा लिखा के दिया है, तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी बुक की। लेकिन सर बुक मिलेंगी कहाँ से? बुक मिलेगी बच्चे आपको ऑर्डर कर सकते हैं आप, जो है कि आ, हमारा जो गूगल फॉर्म हमने स्प्रेड किया हुआ है, आप अगर नहीं समझ में आ रहा तो आप लिंक पे जाइए, डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर हमने गूगल फॉर्म अटैच करके रखा हुआ है, वहाँ पर आप जाएंगे तो पीसीएम का ग्रुप का आपको गूगल फॉर्म मिलेगा, उसको क्लिक कीजिए, वहाँ से आप ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है। तो वो पॉसिबिलिटी है, आ, आपको बुक जो है कि बड़ी आसानी से आपके घर तक आ जाएगी। तो इसका जो आंसर है बच्चा नियोप्रीन ने पढ़ना पड़ेगा इस सब क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन भी 2022 का देख लो जरा, अगला क्वेश्चन भी 2022 का, क्या बात है सर, क्या बात है, 2022 का क्वेश्चन चमचमाता हुआ मुस्कुराता हुआ, ओ हो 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 हो, बोल रहे which from following polymers obtained electrical and telecommunication hardware. ये इजी नहीं है बच्चा, क्योंकि ये रेगुलर में नहीं मिलता है, पहली बात तो। अगर कोई किसी को लग रहा है कि सर रेगुलर पॉलीमर में मिलेगा, नहीं, ये रेगुलर पॉलीमर में बिल्कुल भी नहीं है, ये रेगुलर पॉलीमर में तो बिल्कुल भी नहीं है। अब आप दिमाग चलाओ कि ये कहां है, कहां मिलता है, जल्दी से बोलो। यस एवरीवन, दिमाग चला बच्चा। टेक्स्ट बुक का लास्ट पेज आपने रीड किया होगा, पॉलीकार्बोनेट, जाके चेक करो एक बार। इलेक्ट्रिकल एंड कम्युनिकेशन के लिए आपको पॉलीकार्बोनेट जो है कि बड़ा बढ़िया तरीके से यूज होता है बच्चा। अगर आपने रीड किया होगा तो आपको मिलेगा इलेक्ट्रिकल एंड टेलीकम्युनिकेशन हार्डवेयर, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट्स के लिए, जैसे कि जो इलेक्ट्रिक स्विचेस होते हैं या जो वायरिंग के ऊपर जो कोटिंग की जाती है, ऐसी चीज़ों को बनाने के लिए हार्डवेयर के लिए हम क्या करते हैं बच्चा, पॉलीकार्बोनेट का यूज करते हैं। लास्ट पेज आपको मिलेगा यूजेस के अंदर, वहां पर आपको दिया होगा और वहां से क्वेश्चन निकला हुआ है। सोचो, जो मैं बोलता हूं ना कि यूजेस आपको पढ़ना ही पढ़ना है इस चैप्टर में, उसके बिना आप इस चैप्टर को कभी भी कंप्लीट नहीं मान सकते, याद रखना। चलेगा, आगे स्टार्ट किया जाए। अगला कंसेप्ट क्या है सर? अगला कंसेप्ट है बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर। बताओ ये कौन सा क्वेश्चन है? ये 2023 का क्वेश्चन है। बायोडिग्रेडेबल अपने आप में काफी इजी हो गया क्योंकि लिमिटेड पॉलीमर होते हैं। 2023 का क्वेश्चन है बट लिमिटेड है बच्चा इसके अंदर, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बहुत ही लिमिटेड क्वेश्चन आया हुआ है कि बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर हम किसको बोलेंगे। तो सर नायलॉन 2, नायलॉन 6 जो है ना हमारा बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर हो सकता है। बिल्कुल सही। आपको बायोडिग्रेडेबल की अगर मैं बात करूं, कंसेप्ट के साथ हम खेल रहे हैं तो उसमें हमने आपको बताया है, नहीं बताया तो जरा देख लो, यहाँ पर चैप्टर में हमने आपको सिखाया हुआ है कि बायोडिग्रेडेबल जो होते हैं, आज भी मैं स्पेसिफाई कर रहा था, डिग्रेडेबल, डिग्रेडेबल बायोडिग्रेडेबल जो लोग होते हैं ना बच्चा, उसमें ज़्यादा एग्जांपल्स अपने पास नहीं है। एक होता है नायलॉन टू नायलॉन सिक्स जो आपको पता है। दूसरा होता है बच्चा पी एच बी वी। तीसरा एक एग्जांपल है जो आप लर्न कर सकते हैं कि सर डेक्स्ट्रॉन करके एक बंदा होता है जो अभी फिलहाल बुक में है नहीं, बट डेक्स्ट्रॉन करके एक कंसेप्ट है जो आपको पूछा जाता है कि भाई डेक्स्ट्रॉन भी बायोडिग्रेडेबल के अंदर ही बिलोंग करता है। अगला क्वेश्चन आपके लिए आया हुआ है 2023 का, बड़ा ही प्यारा सा क्वेश्चन है। पूछ रहा है कि कौन सा पॉलीमर है, देख लो, which from the following monomer is used to prepare polyacrylamide. Polyacrylamide बनाने के लिए कौन सा पॉलीमर यूज करेंगे, तो मोनोमर यूज करेंगे। तो पॉली हटा दो तो बन जाएगा acrylamide, number B, easy answer हो गया आपके लिए, स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर है। 2023 का क्वेश्चन, प्यारा क्वेश्चन एकदम। अगला क्वेश्चन पूछा है 2021 का question, which is not true about neoprene. Neoprene के बारे में कौन सी बात आपको लग रही है कि अफवाह है, गलत है, सच नहीं है, अफवाह है? बोलो जरा जल्दी से। यस यस यस, जल्दी से बोल बच्चा, दिमाग चलाओ, आंसर बताओ फटाफट एकदम। उड़ा दो इस कंसेप्ट को, उड़ा दो इस कंसेप्ट को। कोई दिक्कत है तो बोल दो, कोई कंफ्यूजन है तो बोल दे बच्चा, कोई डाउट है? यस, क्या बोल रहा है भाई? अनीता सहाने क्या बोल रही है? नहीं सर रॉन्ग नहीं बच्चा, आप और जरा पढ़ाई करो थोड़ा, ठीक है। ये पीछे वाला आंसर की बात कर रहे हो या फिर इसके पहले के आंसर की बात कर रहे हो? तो बायोडिग्रेडेबल में ये तीन बंदे हैं सर, ये डेक्स्ट्रॉन तो हमको बुक में कहीं दिया ही नहीं है, इसलिए तो बता रहा हूँ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है। एक होता है डेक्रॉन, वो टेरिलीन बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं बच्चा? टेरिलीन बोलते हैं। Terylene is different compound, that is terylene को ही डेक्रॉन बोलते हैं, उसको पॉलिस्टर भी बोलते हैं, वो अलग है और ये डेक्स्ट्रॉन अलग है, ठीक है, इस बात का ध्यान देना। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which among the following statement is not true, which of the following statement is not true for neoprene. Neoprene के बारे में आपको क्या लग रहा है, कौन सी बात झोल झपाटे वाली है? चलो जरा देखते हैं। इट इज सिंथेटिक रबर, ये सही बात है। इट रेजिस्टेंस टू पेट्रोलियम, ये हो सकता है, पॉसिबिलिटी है। इट इज ऑब्टेन फ्रॉम स्ट्रीन, ये झोल लग रहा है सर, स्ट्रीन से तो नहीं बनता है भाई। नियोप्रीन हमको पता है क्लोरोप्रीन से बनता है। कैसे बनता है बच्चा? क्लोरोप्रीन से बनता है। तो नियोप्रीन जो है कि स्ट्रीन से तो नहीं बनता है। And it is a condensation polymer. देखो 2021 का क्वेश्चन, बहुत सारे बच्चे मुझसे पूछ रहे थे कि सर नियोप्रीन कंडेंसेशन पॉलीमर है कि एडिशन पॉलीमर है। अब ये 2021 में रिसेंट पीवाईक्यू के अंदर पूछा गया। देखो जरा यहां पर इन्होंने क्या दिया, जरा ऑप्शन पढ़ो पहले। 2021 का क्वेश्चन है, which of the following statement is not true, कौन सी बात सही नहीं है। तो जो बात सही नहीं है वो हमने पहचान लिया सही तरीके से कि ये जो होता है it is obtain from styrene, ये गलत बात है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये तीनों बात सही होगी, और यहां पर लिखा है कि it is a condensation polymer, मतलब ये बात भी सही है, मेरा क्वेश्चन नहीं है, MHT-CET का क्वेश्चन है, डायरेक्ट हमने उनके, आ, बोलते हैं ना कि सीटी सेल से निकाला हुआ क्वेश्चन है। तो अब आपको धीरे धीरे समझ में आ रहा है कि यार नियोप्रीन कंडेंसेशन पॉलीमर दिखाता, although it has only one monomer, इसके पास एक ही मोनोमर होता है फिर भी ये कंडेंसेशन दिखाता है। बहुत सारे बुक में एडिशन भी लिखा हुआ है, बहुत सारे बुक में कंडेंसेशन भी लिखा हुआ है, बहुत जोल झमाटा है इसके अंदर, थोड़ा सा बोलते हैं ना कि जरा गड़बड़ वाला हिसाब किताब कि अरे सर ऐसा कैसा, लेकिन आपको मैं बता दूं कि ये कंडेंसेशन पॉलीमर दिखाता है और ये इंफॉर्मेशन बुक में स्पेसिफाई किया हुआ है बच्चा, ठीक है। नियोप्रीन एडिशन पॉलीमर के अंदर भी आता है, अगर आप बुक में देखें तो वहां पे लिखा हुआ है एडिशन पॉलीमर, लेकिन नियोप्रीन जो है कि सही तरीके से अगर ऑब्जर्व करेंगे तो ये कंडेंसेशन पॉलीमर के अंदर बहुत सारे बुक में कंडेंसेशन लिखा हुआ, कंडेंसेशन लिखा हुआ है, बहुत सारे बुक में एडिशन लिखा हुआ है। सर हम राइट किसको माने, तो सीटी सेल के द्वारा दिया गया जो इंफॉर्मेशन है वो हम राइट मान रहे हैं कि भाई neoprene is a condensation polymer. याद रहेगा आपको लंबे समय तक। यस, तो ऑप्शन को अच्छे से ऑब्जर्व करना और फिर मार्क करके लेना, ठीक है। यस यस यस, चलिए स्टार्ट करते हैं अगला क्वेश्चन। एक बच्चा बोला सर बुक में क्या लिखा है, बुक में दोनों लिखा है बच्चा, बुक में ना किसी किसी बुक में एडिशन लिखा है, किसी किसी बुक में कंडेंसेशन लिखा है, ठीक है। Buna S is obtain, Buna S का मोनोमर बता दो, सिंपल अगर बोलेंगे तो, तो बुना मतलब ब्यूटाडाइन, एस मतलब स्ट्रीन, तो स्ट्रीन और ब्यूटाडाइन को मार्क करो, स्ट्रीन और ब्यूटाडाइन को मार्क कर बच्चा, नंबर डी एकदम सही, क्योंकि नाम से पता चल रहा है Buna S, butadiene styrene, butadiene styrene, समझ में आया बच्चा, butadiene styrene is the right answer. अगला क्वेश्चन आपके लिए, use formaldehyde resin in example of, सोचो और फिर आंसर दो। 2022 का क्वेश्चन है, मजेदार लग रहा है देख के, सोच लो पहले, समझ लो अच्छे से। Use formaldehyde, sorry urea formaldehyde, अच्छा मैं बोला यूज लिखा है, यूरिया फॉर्मल्डिहाइड रेजिन्स जो है कि वो किसका एग्जांपल है, तो सर वो तो सबको पता है, थर्मोसेटिंग का एग्जांपल है, इजी आंसर है थर्मोसेटिंग, बचपन से पढ़ रहे हैं सर, यूरिया फॉर्मल्डिहाइड, बैकेलाइट, ये सब के सब जो है ना बच्चा ऐसे एग्जांपल्स होते हैं। अगला टॉपिक आपके लिए, which of the following monomer is used in preparation of PAN. Sir ये क्या सीन है, 2022 का question, which of the following monomer is used in the preparation of PAN. Sir PAN क्या है, पैन कार्ड, पैन कार्ड नहीं बच्चा, पॉलीएक्रिलोनाइट्रिल इसका फुल फॉर्म होता है, पॉलीएक्रिलोनाइट्रिल। सिंपल लैंग्वेज में बोलेंगे तो ऑर्लॉन वाला जो टॉपिक है ना उसी की बात हो रही है, इसके लिए एक्रिलोनाइट्रिल राइट आंसर होगा, जिसमें कि पहला आंसर राइट लग रहा है आपको, एक्रिलोनाइट्रिल जो है आपका सही आंसर है, ये इसको राइट बोलेंगे। C H two double bond C H C N. समझ में आया सबको? चीजें एकदम आसान हो रही हैं, इजी तरीके से समझ पा रहे हो, बढ़िया तरीके से समझ पा रहे हो, लंबे समय तक आप समझ पा रहे हो। सर अगला टॉपिक क्या है? अगला टॉपिक है बच्चा आपके लिए 2023 का क्वेश्चन ध्यान से सुनो जरा। 2023 का क्वेश्चन क्या है सर? 2023 का क्वेश्चन जरा देखो यहाँ पर। रिसेंट पीवाईक्यूज पूछा गया है कि which of the following statement is not true about high density polythene. High density polythene के बारे में कौन सी बात आपको लग रही है कि झोल झपाटे वाली है? गलत है। It is obtained from ethene, अरे ये तो सही बात है यार। इट नीड्स हाई प्रेशर, ये गलत बात है। हाई डेंसिटी पॉलीथीन के अंदर 6 से 7 एटमॉस्फेरिक प्रेशर चाहिए रहते हैं बस, इनको बनाते समय ज्यादा नहीं चाहिए रहता बच्चा, 6 से 7 चाहिए रहते हैं, तो ये गलत इंफॉर्मेशन है। Polymerization occur in presence of Ziegler Natta, ये सही बात है। मेल्टिंग पॉइंट हायर होता है एलडीपी से, ये भी सही बात है। तो राइट आंसर हो गया नंबर बी कि इनका जो, आ, प्रेशर जो अप्लाई करते हैं हम लोग वो बहुत ही कम करते हैं, 6 टू 7 एटमॉस्फेरिक प्रेशर करते हैं, जबकि यहाँ पर दिया है 1000 से 2000 जो कि लो डेंसिटी के लिए अप्लाई होता है। अगला क्वेश्चन 2023 का, ओ हो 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 क्या बात है सर, चमचमा रहा है क्वेश्चन एकदम। Identify copolymer, copolymer from the following. Sir copolymer क्या होता है? कोपॉलीमर का मतलब, कोपॉलीमर का मतलब हेट्रोपॉलीमर। इसमें से सर्च करो कौन सा कोपॉलीमर है जो दो लोगों से मिलकर बना रहेगा। टेरिलीन मेरे ख्याल से सही आंसर होना चाहिए। यस, क्यों सर? बिकॉज ये दो लोगों से मिलकर बनता है। सर कौन से वो दो लोग हैं, कौन से वो खुशनसीब लोग हैं जो इनसे मिलकर बनते हैं, इनको बनाने, टेरिलीन बनाने में मदद करते हैं। तो एक बंदा जो होता है बच्चा, आपका दिमाग चलाना चाहिए, इथिलीन ग्लाइकॉल, ध्यान से सुन लो पहले जरा, और दूसरा बंदा होता है टेरेफैथलिक एसिड। ये वो दो बंदे होते हैं जिनकी मदद से टेरिलीन बनाया जाता है। ठीक है, तो अपने दिमाग में, अपने जहन में अपने आप को अच्छे से बता दो, कोई दिक्कत नहीं होगी, आप अच्छे से समझ पाएंगे। कोई दिक्कत, कोई डाउट? अगला कंसेप्ट ले लिया जाए, आइडेंटिफाई 2021 का क्वेश्चन। ओ हो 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 हो, 2021 का क्वेश्चन। ये क्वेश्चन भले ही 2021 का है, पॉलीमर में हमने डाला है, बट अगेन ये ग्रीन chemistry से उठाया हुआ क्वेश्चन है। ये कहां से लिया गया क्वेश्चन है बच्चा, कहां से उठाया हुआ क्वेश्चन है? जल्दी बोलो जरा, फटाफट जल्दी से बोलो सर। ये, ये, ये आ, ग्रीन chemistry का क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या जरा पढ़ो, बोला है कि identify, identify the, identify the polymer, identify the polymer used in making floor tiles. चल बोल बच्चे जल्दी से, what is the correct answer, फटाफट दिमाग चलाओ, आंसर बताओ। यस जल्दी कर मेरे भाई, everyone in the chat box, हंगामा मचा दो ऐसे क्वेश्चन में। इजी क्वेश्चन है, इतना डिफिकल्टीज वाला भी नहीं है। बोलो जल्दी से, what is the correct answer. किसी ने सॉल्व किया अब तक? ग्रीन chemistry पढ़ाई की है कि नहीं तुम लोग ने?
जल्दी बोलो, क्या बोल रहे हैं मेरे भाई? सी आंसर को लॉक कर दूं, पक्का लॉक कर दूं एकदम अच्छे से? यस सर, हमको याद है, हमने ग्रीन chemistry में येलो येलो बॉक्स में देखा हुआ है कि एचडीपी का यूज होता है फ्लोर टाइल्स के लिए। यस, चेक कर बच्चा जरा एक बार फिर से चेक करो बढ़िया तरीके से, कोई डाउट है तो बोलो। फ्लोर टाइल्स के लिए किसका यूज करते हैं? दिमाग जरा चला लो अच्छे से, ठंडे दिमाग से एकदम। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, 2021 का क्वेश्चन है। ये भले ही पॉलीमर में दिख रहा है लेकिन ये ग्रीन chemistry का क्वेश्चन हो सकता है। 2021 का क्वेश्चन, सर ये पॉलीमर है कि ग्रीन chemistry है? बड़ा कंफ्यूजन हो रहा है। मैं फिर से बोल रहा हूं, पॉलीमर को आप तभी कंप्लीट मारेंगे जब आप ग्रीन chemistry का यूजेस भी पढ़ लेंगे, तभी आप कंप्लीट मारेंगे, नहीं तो भाई दिक्कत होने वाली, याद रखना। Which of the following example of copolymer sir? Copolymer का कौन सा एग्जांपल बढ़िया है? तो भाई पॉलीथिलीन नहीं, पॉलीविनाइल नहीं, नायलॉन 6 नहीं, बुना एस एकदम सही है। क्यों भाई? क्योंकि ये ब्यूटाडाइन और स्ट्रीन के कॉम्बिनेशन से बनता है। मैं दिखा दूं आपको, ये इसमें दो बंदे मिलते हैं, एक ब्यूटाडाइन मिलता है, ब्यूटा वन कॉमा थ्री डाइन ले लेते हैं, और दूसरा स्टीरीन। आया समझ में? तो ये हमारे पास ऑप्शंस रहेंगे। बुना एस, कोई दिक्कत बच्चा? अगला क्वेश्चन आपके लिए, which among the following polymers restores its original position या शेप वन स्ट्रेच्ड? वो कौन है कि अपनी जगह पर वापस आ जाता है? फिजिक्स का इलास्टिसिटी नाम सुना होगा तुमने, बस ये पहचानो कि भाई इलास्टोमर कौन दिखाता है। सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं बात करूं तो इसमें से कौन है जो इलास्टोमर का नेचर दिखाता है? Everyone in the chat box जल्दी से बोल बच्चा, इलास्टोमर कौन दिखाएगा? इलास्टोमर कौन दिखाता है? नियोप्रीन इलास्टोमर दिखाएगा, बिल्कुल सही जवाब। सर ये नियोप्रीन बनता कैसा है, किससे मिलके बनता है? थोड़ा सा देख लो, कंसेप्ट ऑफ पीवाईक्यू चल रहा है तो देखते चलो। इसको बोलेंगे क्लोरोप्रीन, जो कि दो नंबर पे क्लोरो अटैच होता है और बाद में ब्यूटाडाइन होता है, तो क्लोरोप्रीन इसका नाम है। और जब मैं इसको एन टाइम मिला के इसका पॉलीमराइजेशन करूंगा ना, ओ हो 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 भाई फिर तो पूछो ही नहीं, अरे फिर तो पूछो ही नहीं, यहां पर आ जाएगा सी एच टू। बोलो ये बात समझ में आई? That is called as neoprene. कोई दिक्कत, कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी, चीजें आसान हो गई एकदम। यस सर, तो double single single double double single ऐसे करने का। 2022 का एक और चमचमाता हुआ क्वेश्चन आपके लिए देख लो, क्या बढ़िया क्वेश्चन है, मजेदार क्वेश्चन है। Identify monomers for synthesis of polyacrylonitrile. Sir polyacrylonitrile के ऊपर क्वेश्चन काफी निकल गया है। पॉलीएक्रिलोनाइट्रिल का मतलब है C H two C H C N, क्योंकि इसकी मदद से बनता है। आपको याद दिला दूं, ये कुछ ऐसा दिखता है, ये कुछ ऐसा दिखता है सही मायने में, एक्रिलोनाइट्रिल है ये, इसी की मदद से पॉली एक्रिलोनाइट्रिल बनेगा। अब आते हैं लास्ट कंसेप्ट की तरफ। लास्ट एमसीक्यू का सीरीज जो चल रहा है, दो क्वेश्चन दूर इस चैप्टर को खत्म करने से, 2023 का लास्ट कंटेंट लूंगा मैं। क्या है sir? Which among the following pairs of polymers contains both members of, both members of copolymer? इसमें से कौन से वो लोग हैं जो आपको लग रहा है कि यस मेंबर्स एज कोपॉलीमर जैसा काम करेंगे? बोलो, दोनों के दोनों बंदे क्या होने चाहिए बच्चे? कोपॉलीमर होने चाहिए। ऐसा आपको कॉम्बिनेशन ढूंढना है। नियोप्रीन और आइसोप्रीन, नहीं नहीं, नियोप्रीन और आइसोप्रीन दोनों के दोनों क्या है बच्चा? मोनोमर है। नियोप्रीन तो एक ही बंदा होता है। ऑर्लॉन टेफ्लॉन भी वैसे ही हो गए। बैकेलाइट ऑर्लॉन, तो बैकेलाइट तो कोपॉलीमर है लेकिन ऑर्लॉन कोपॉलीमर नहीं है। एसबीआर और पीएचबीबी ये दोनों के दोनों क्या है बच्चे? कोपॉलीमर के रूप में ऑब्जर्व किए जाते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा नंबर डी, करेक्ट आंसर है नंबर डी। कोई डाउट है बच्चा किसी को? बहुत मजेदार क्वेश्चन था। लास्ट क्वेश्चन आज के लिए। ओ हो हो हो, ये क्वेश्चन जरा देखो, टेक्स्ट बुक की लाइन से निकला हुआ है, ये टेक्स्ट बुक की लाइन से निकला हुआ क्वेश्चन 2021 का क्वेश्चन है, बहुत मजेदार। टेक्स्ट बुक के बोलते हैं ना एकदम अंदर से निकला हुआ है। अगर आप टेक्स्ट बुक एकदम अच्छे से पढ़े होंगे तब आपको मालूम होगा कि हाँ सर ये क्वेश्चन तो मतलब बोलते हैं ना कि कहीं मिल ही नहीं रहा टेक्स्ट बुक में, बट एक एक लाइन पढ़ेंगे तो उसमें से मिलेगा कि rubber, which among the following parts of rubber tree is source of latex. Latex का जो सोर्स होता है वो रबर के किस पार्ट से निकलता है, रबर ट्री के किस, आ, पार्ट से निकलता है, तो उसको हम बोलते हैं बच्चा क्या बोलते हैं, हमारी पब्लिक क्या बोल रही है, हमारे बच्चे क्या बोल रहे हैं, हमारे स्टूडेंट्स क्या बोल रहे हैं, बोलो। तो राइट आंसर है बार्क, एकदम सही आंसर बार्क हमारा एकदम करेक्ट आंसर है। इस तरह से ये जो चैप्टर है बच्चा ऑफिशियली मैं कहूंगा खत्म हो चुका है। इसमें कुछ पांच सात क्वेश्चन बचे हैं, लेकिन वो मैं आपको एज अ होमवर्क में डाल रहा हूं कि इसके आगे का जो कंटेंट रहेंगे पूरा पीडीएफ में आपको भेजूंगा। इसके आगे का क्वेश्चन आप लोग अपने लेवल पर प्रैक्टिस करना, ठीक है। ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो रहा है, पॉलीमर चैप्टर एक ही बार में खत्म हुआ है क्योंकि पॉलीमर चैप्टर छोटा था और इसके काफी क्वेश्चन जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है वो सब मैंने लिए हुए हैं, वो सब मैंने आपके लिए लिया हुआ है, याद रखना इस बात को, ठीक है। तो आपको होमवर्क भी मैं दे रहा हूं, दस क्वेश्चन आपको एज अ होमवर्क में कि आप करना और बताना मुझे कि भाई कैसे हो रहा है आपका, क्या हो रहा है। कमेंट सेक्शन में होमवर्क का जो आंसर है वो डाल सकते हो, ठीक है, स्लाइड नंबर के हिसाब से कि सर इसका ये, इसका ये, इसका ये। देखते हैं कितने बच्चे कितना इंटरेस्ट दिखाते हैं, कितना सिंसियर होते हैं, ठीक है। और वहां पर आपके दोस्त मित्र यार आपको समझाएंगे कि भाई क्या सही है क्या गलत है, मजा आने वाला है बहुत, ठीक है। तो कमेंट में जरूर रिप्लाई करो होमवर्क जो आपको दे रहा हूं। सर ये पीडीएफ कहाँ मिलेगी? Allabout chemistry के फ्री स्टडी मटेरियल के अंदर आपको eklavya 4.0 का फोल्डर बना है, वहां पर मिल जाएगा। या फिर हमारा जो टेलीग्राम 4.0 का जो, अ, टेलीग्राम चैनल है वहां पर भी आपको मैं ये सेम पीडीएफ अपलोड कर दूंगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय एवरीवन, बाय। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, चलो बाय।
नेक्स्ट चैप्टर नहीं।